कि कोट क्या किसी कस्टडि के लिया आती है तो पी एम एले कानून ऐसा है उसमें कस्टडि मिल जाती है लेकिन कोट के सवालों का जवाब नहीं था दिनेश अरोडा और अमित अरोडा के स्टेटमेंट्स को जिन्होंने आधार बनाया ये दिनेश अरोडा, जो माने संजे सिंग जी नी भी कहा, कोट के अंदर, यही दिनेश अरोडा और यही अमित अरोडा ने कई बार स्टेटमेंट्स दियी हैं और एक बार तो इसके स्टेटमेंट में लिखा है कि क्या भिया संजे सिंगों कि आपने को inward पैसा दिया और अप्रूबर बनने के बाद 14 अगस्त को यह स्टेट्मेंट देता है उस पे क्यों कोई ट्रस्ट करेगा वो नेचुरल सी बात है किसी का तुम कान फाड़ोगे किसी का दात तोड़ोगे किसी की परवार को धमकी दोगे आप इस सर्थ पर कि तुमको तभी छोड़ेगे जब तुम इन इन बैक्तियों का नाम लोगे तो संजे सिंग का छोड़ो वो तो मोधी का नाम ले ले यह तो इडी से पूछो भी यह तो जीरो मेरे मेरे हिसाब से यह सब हवा हवाई है मानी उच्टम नाली भी देख रहा है इसको मानी मानी नाली भी देख रहा है इसको हवा हवाई है एक नentin ये थेले के रिकपरी नहीं एक ने धेले का ट्रेस नहीं के नहीं किसकी पैसा तो बैयान देख बैयान जो 27 मार्च को रोच ते मार्च में हो गए जए तब आकर कारवाई की गई इस पर बचाव पक्स का भी सवाल था उसके बारे में एक्स प्रेजिशन दिया कि भी उन्हें धंकी दी गई थी कि बहुत सारे इंफ्लेंसल लोग है उनका किसी का नाम ना ल सब्सक्राइब के सारे आर्गोमेंट्स ध्वस्त हैं पांस दिन वीट करो सब काम हो जाएगा पूछा गया कि आपने को संजे सिंग को पैसा दिया तो का नो नेभर यह उन्रिकॉड है कि नो नेभर तो वह स्टेट्मेंट का महनेता नहीं है लेकिन यह एक्यूजड टर्ण प्रूबर की स्टेट्मेंट कहा माननता है यह मानने उच्टम नाले फैसला करेगा और मानने नाले फैसला करेगा तो ने ने पूछा यह बात कि जब फोन तो आपके पास है तो डेटा क्या निकालना है उनके श्रण को इसका जवाब नहीं तो इस सभी बातें ओन रिकॉर्ड हैं और वो कहरें कि भई हमने CDR लिया है और मैं आपको बता दूँ CDR एक मोबाइल टावर का होता है उस मोबाइल टावर के इर्दगिर्ध ही वो विक्ति होगा तो संजे सिंग के घर के बगल में मनोज ये तिवारी का भी घर है तो क्या तिवारी से मिलने का था बाद में तो ये तो सिवे बताएगी इडी बताएगी तो आज इडी के पास किसी भी सवाल का जबाब नहीं था आज ये बहुत दुखद है कि उस सक्स को ये प्रताड़ित करने का अपरत्त कर रहे हैं जो कि इस देश के अंदर कमजोर की अवाज देश के जंजन की अवाज पारलेमेंट में उठाया और मोदी जी को मजबूर किया कई बार पहले सदन से निकाला और आज जेल भेजा लेकिन सच जल्दी बाहर आएगा ये आपको मैं बचन दे रहे हैं क्या कोस्तरेक्शन होगा किया फडर जना है अवह रचाणी fest कर लें के पास कोई सबूट नहीं है और का सबूट नहीं है एक पैसे का ट्रेल नहीं है यह सब हवा हवाई है पूरा केस यह इसलिए किया जा रहा है चुकि एक विक्ति है इस देश के अंदर जिससे माने मोदीजी को डर लगता है उसका नाम अर्विंद केजरीवाल और उसी का प्रिणाम है कि उनके साथियों को तंग किया जा रहा है अंदे गिरफ्तारिया भी होगी अर्वित केजरीवाल ने कल कहा कि और भी गरफ्तारिया हो सकते हैं देखो राजा साथ का मूड है अब राजा साथ जो चाहे करें लेकिन देश की दिमोकरिसी देश का प्रजातंत्र देश का संब्धान देश का कोट इस बात का फैसला करेगा कि सच हो और नया हो इस देश के अंदर कानून को ताक पर रखकर के कारवाई की गई आज ये कोट में बताया गया कि ड्यू प्रॉसेस अफ लॉग को फॉली नहीं ने फॉलू नहीं किया ना कोई नोटिस भेजा ना कोई समन भेजा एक बैग जाकर के किसी की घर में आप उ किस बात को आज कोट में रखा गयां और कोट ने सका संग्यान भी लिए हैं बहुत दुरभाग के रहे किस प्रकार की हरकतें मुडि शरकार है अपने राजनितिक प्रसेस्शली इ thirsty फिस लाफ ले रही है था-सा की इस्तिती यह दिनेश ओरोडा का स्टेट्मेंट कई वार हो चुका एक भी बार इनफाक्ट ये ओन रिकॉर्ड है आज संजे जी ने कोट के अंदर भी ये बात कही कि कभी भी उनका नाम नहीं आया और एक अगस्त को जब उसको बेल मिल जाता है तो 14 अगस्त को वो नाम लेता है जब वो अप्रूबर बन जाता है तो नाम लेता है तो पहला जो कोई एक यूज्ड है आपका उसके स्टेट्मेंट कितनी महत्ता है ये महनिये उच्छतम नाले भी देख रहा है और माने नाले यह वो सक्स है संजे सिंग जिसने की आख में आख डाल करके मोदी जी बात की मनिपूर पे जब सवाल पोचा तो संजे सिंग ने पोचा डिली की जनता के हको जब मारा गया तो संजे संग ने पोच्छा